तुदेंस वेलकम टू बायोजोन क्लासेज मैं डॉक्टर दीपा डाहा के आपकी मेंटर आज डिसकस करेंगे हम लोग महराश्टरा स्टेट के बीएमस एंड बीएचेमस कट आफ के बारे में आयुश काउंसलिंग और आयुश जो डिपार्टमेंट है वो डिपार्टमेंट क्याद रखिये यह काउंसलिंग कर玩ेगर चलती है और जब दोनों की चलिंग की ओक्राइटेरिया खंप्लीत होगे एड कोटा के लिए उसके बाद आपका आयुश यह काउंसलिंग करना recogn这 race ओन पर किकन मंत्रा लेने जारी किया है जिसमें clear उन्होंने कहा है कि जो counselling होगी BMS, BHMS, युनानी और सिद्धा कोर्सेस के लिए ये सभी counselling दो schedule में होगी एक 15% All India quota के लिए और second आपका होगा 85% state quota के लिए अभी ये जो recent notice निकाला गया है ये All India quota आयुश counselling के लिए है जिसमें कि जो 15% All India counselling होगी उसमें केवल जो institute शामिल होगे उसमें आपके Central Universities है, National Institutes है and Government Colleges है BMS, BHMS के और उसके साथ-साथ जो deemed universities है वो भी आपकी All India counselling में participate करेंगी private college All India counselling में BMS और BHMS के counselling के लिए participate नहीं करेंगे, private college उसका participation जो होगा वो जब state का 85% quota के लिए counselling start होगी और state की counselling याद रखिए अगर आप महराष्टरा state को विलोंग कर रहे हैं क्योंकि आज का ही अपना वीडियो महराष्टरा से ही related है तो महराष्टरा state को विलोंग कर रहे हैं तो जो महराष्टरा state की authorized body है आयुश counselling के लिए वही body जो है वो state counselling 85% quota के लिए करवाएगी तो यहाँ पर यह आप बहुत ज़्यादा अभी घब रहे हैं secondly यह जो rank आप दे रहे हैं बहुत सारे बच्चे मुझे rank भी provide कर रहे हैं तो यह rank आपका NEET का rank है यहाँ पर देखिए NEET की complete counselling के बाद और BDS की counselling के बाद जब आयुश ministry की counselling start होगी तो जितने बच्चे उस counselling में apply करते हैं उन बच्चों के according एक list निकाली जाती है selected candidates की और एक rank provide होती है और फिर उसके according आपकी आयुश की counselling या डबल A, triple C हम कह रहे हैं डबल A, triple C आपका website का actually नाम है जिस पर पूरी informations आपको मिलेंगी तो वहाँ पर उससे related आपको informations मिलेंगी तो यह बात आप थोड़ा clear रहे है कि अभी यह जो आपको rank है यह आपकी NEET के लिए rank आपका NEET का exam था तो MBBS के admission के लिए और BDS admission के लिए यह rank आपको provide की गई है अब हम यहाँ पर discuss कर रहे है माराश्टरा के cut-offs क्या होंगे mainly जो discuss करेंगे cut-offs में माराश्टरा के वो unreserved या general category या सामानने वर्ग हम कह रहे हैं उनको उसके बाद हम अन्य पिछड़ा वर्ग या फिर other backward classes के बारे में हम देखेंगे कि कितना cut-off रहेगा और यह जितना भी cut-off है यह एक general prediction है मैं कह रही हूँ जो last five years के cut-off थे उसके basis पे prepared किया गया है मेरे द्वारा और हो सकता है कि इस general cut-off के according 10 marks आपके उपर या नीचे हो सकते हैं तो as it is उसको एक आप deadline मानके मच चलिए हो सकता है अगर मैं कह रही हूँ कि general category या unreserved category में 460 plus है तो हो सकता है कि वो 450 भी जा सकता है या 470 भी जा सकता है secondly schedule cast and schedule tribe के लिए भी हम लोग आपे देखेंगे कि क्या रहेगा आपका महराष्टरा में state cut-off for BAMS and BHMS और next अगर महराष्टरा में government colleges की बात करते हैं private colleges की बात करते हैं और edit colleges की बात करते हैं तो best institute से महराष्टरा में आयुरवेदा और homeopathy के लिए तो students अगर basically जो droppers के student थे अगर उनको next आपको drop नहीं लेना है और आपको इसी साल एक best course opt करना है तो अगर आपको महराष्टरा स्टेट का भी B.A.M.S या B.H.M.S का government college मिलता है तो आप उस seat को skip मत करिए क्योंकि best opportunities हैं अब आपकी आयुरवेदा और homeopathy में भी आयुष मिनिस्ट्री ने बच्चों के लिए बहुत scopes develop की हैं प्लस आप research field में आप general practice के साथ साथ अगर आपको scientific research में भी interest है drug formulation में भी interest है तो आप इसके साथ साथ अपना drug formulation भी कर सकते हैं या research laboratory से किसी connect होके आप अपना research भी complete कर सकते हैं बट research के लिए generally यह होता है कि आपको UG के बाद क्योंकि जो BMS के आप degree लेंगे BMS की degree लेंगे यह degree याद रखे यह आपका graduate course की degree होती है और इसके बाद फिर research के लिए actually आपको PG required होता है तो MD या MS करने के बाद ही आप research में जा सकते हैं तो आईए हम discuss करते हैं कि महराष्ट्रा में state cut off अपना क्या होने वाला है 2020 के लिए तो यहाँ पर जब हम कह रहे हैं तो first देखी हम study कर रहे हैं यहाँ पर unreserved category के लिए unreserved category के लिए जो cut off होगा वो लगबग आपका कितना जा सकता है 460 प्लस रहेगा यह फिर कह रही हूँ यह 450 भी हो सकता है अगर 450 होता है तो जिन बच्चों के थोड़े कम है वो उनके लिए बहुत अच्छी बात है और 470 है तो जो 460 क्रॉस कर रहे हैं वो बच्चे government college की seat ले लेंगे after that हम आते हैं other backward classes और फिर देखिए आपका पिछडी जाती पिछडी जाती में अगर हम देख रहे हैं तो पिछडी जाती में आप देखिएगा यहां पर आपका होगा 430 प्लस मतलब जिन बच्चों को 430 या 430 से ज़्यादा marks है वो अपनी government college की seat मान सकते हैं कि उनको BAMS BHMS का फिर देखिए जो BHMS का cut off होता है वो हमारा यह मैं बता रही हूँ BAMS का जितना भी मैं सभी इसमें sessions में discuss कर रही है वो BAMS के लिए ही mainly discuss कर रही हूँ क्योंकि BHMS का cut off आप अपने level पे predict कर सकते हैं कि अगर यहां पर हम OBC के लिए 430 कह रहे हैं BAMS में तो BHMS में यह आपका 410 या 420 हो 410 और 400 होगा क्योंकि nearly 20 marks कम ही होते हैं BHMS के cut off के तो BHMS का cut off आप उस basis पे find out कर सकते हैं फिर इसके बाद हम आते हैं schedule cost अत्वा SC के लिए SC के लिए जब हम cut off देख रहे हैं SC का cut off आप याद रखे हैं यहाँ पे होगा अपना 350 या फिर 360 प्लस जा सकता है तो 350 और 360 प्लस इस साल थोड़ा ज़ादा जा रहा है cut off उसका reason है और वो reason आप सभी को पता है आप में से बहुत से बच्चे ऐसे जिनोंने बहुत अच्चे 500 प्लस score की है बट उनकी ranking बहुत आई गई है क्योंकि neat का result जो है वो बहुत unexpected तरीके से आया हुआ है और इसके कारण जिन बच्चों ने बहुत मेहनत की थी 520, 525, 530 भी आ गए बट उनको भी अब एक किसी तरह से हम कह सकते हैं कि थोड़े वो कहीं निराश हुए है तो वो उस निराशा को अपने उपर हावी बिल्कुल भी नहीं होने देना है जो भी result आया है उसको accept करना है और उस result के साथ हम को आगे बढ़ना है अब हम देखते है schedule tribe या ST का cut off क्या जाएगा ST का cut off थोड़ा कम ही रहेगा तो यहाँ पर आप याद रखिए 240 प्लस आप लेके चलिए ST का cut off तो जो भी students इन categories में देखिए जनरल की बात मैं फिर नहीं कर रहे हूँ क्योंकि जनरल या समान्यवर्ग के जो बच्चे हैं उनको category का कोई certificate नहीं देना होता है ठीके बट जब आप OBC, SC और ST category या किसी भी category को आप बिलोंग करते हो तो आपको अपने category का certificate देना है तो certificate भी देख लीजिए कि proper आपके पास available है या नहीं है और secondly मूलनिवासी प्रमान पत्र आपको required है जो important document है क्योंकि 10th के, 12th के documents school living certificate है, migration certificate है ये सब NEET का आपका admit card है, NEET का score card है और जब आप counseling के लिए जाएंगे तो एक आपको letter issue होगा online ही वो भी आपका एक letter होगा तो ये सब तो आपको clear होता है बट आप कहीं न कहीं mistake कर जाते हैं कहां पे जब state की counseling में जाते हैं तो मूल निवासी प्रमाण पत्र तो मूल निवासी प्रमाण पत्र अपना prepare कर लीजिएगा दो प्रकार के, ये last session में भी मैंने अपने videos में बताया है एक स्थानिय निवासी प्रमाण पत्र होता है और एक मूल निवासी स्थानिय निवासी प्रमान पत्र उन बच्चों के लिए चल जाता है जिनों जो महराष्टरा के ही है और उन्हें 10th और 12th अपना महराष्टरा बोड से ही किया है पर अगर आप महराष्टरा स्टेट के हैं बट कॉम्पिटीशन को प्रिपेर करने के लिए आपने 12th 11 12th किसी और स्टेट से दिया है यह 10th और 12th का एक्जैम आपने किसी और स्टेट से दिया है उस कंडिशन में आपको वहां का डोमिसाइल सर्टिफिकेट या मूल निवासी प्रमान पत्र लगता है तो वह प्रमान पत्र आप अपने पास प्रिपेर रखिए पूरे डॉक्युमेंट्स प्रिपेर और अगर ये कट ओफ आप इसके आसपास भी कट ओफ के आ रहे हैं तो थोड़ा खुश होई है क्योंकि अभी तो बच्चे नीट के रिजल्ट के कारण रेंग के कारण बहुत ही ज़्यादा थोड़े निराश टाइप के हैं तो आप लिटिल बिट हैपी हो सकते हैं कि आप आपको एट लीज BMS और BMS का गवर्मेंट कॉलेज की सीट मिलेगी दूसरा मैं यहां पर यह कह रही हूं कि आप लोगों के जैसे जैसे डिमांड सारे उसके अकॉर्डिंग में अब आप लोगों के लिए यह वीडियो सेशन्स लेकर आ रहे हूं और अगर आपको यह सेशन पसंद आ रहे हैं मैं अपने तरफ से काफी efforts करने की कोशिश कर रहे हूं तो मेरे efforts भी आपको अगर पसंद आ रहे हैं तो kindly channel को subscribe करिएगा like करिएगा और share भी करिएगा ताकि आपके जो friends वग रहे हैं उनको भी time to time या आपके साथ जो junior students हैं उनको time to time थोड़ा correct guidance मिलता रह और another exams के not only यह तो हम अभी BMS, BHMS, NEET के बारे में discuss कर रहे हैं अगर आपने वेटनरी में भी enrolled किया है अपने आपको वेटनरी का exam दिया AIPVT का या फिर आपने Indian Council of Agriculture Research Biology से related जितने भी exam से उससे किसी भी exam से related आपको कोई भी guidance अगर required है तो आप freely comment box में comment कर सकते हैं मैं उसके उ करोंगे तो next session तक सभी students motivate रहे हैं hard work करें and be an honest with yourself and with society